नमस्कार, मैं हूं दीपाली राणा, आप देख रहे हैं share bazaar लाइव।
नमस्कार, दिल्ली स्टूडियो से मैं हूं वीरेंद्र कुमार। Share bazaar लाइव में आप सभी का स्वागत है। संकेत हैं कि खराब है, चाहे वॉल स्ट्रीट से ले लीजिए, चाहे रेस्ट ऑफ एशिया की ले लीजिए या फिर SGX Nifty की ले लीजिए। लेकिन ये हफ्ता कितना महत्वपूर्ण है, अभी हेडलाइन पढ़ते ही पढ़ते अगर आप देखें, IIP से लेकर रिटेल महंगाई दर के आंकड़े, वॉल स्ट्रीट, साथ ही साथ 14-15 जून को फेड की बैठक, मानसून और जीएसटी, क्या क्या नहीं है।
जीएसटी पर बैठक।
और साथ ही साथ इस बीच में डॉक्टर रेड्डीज और साथ ही साथ टाटा पावर की इतनी बड़ी शॉपिंग लिस्ट, आखिरकार बाजार में आज क्या होने वाला है। आइए शुरुआत करते हैं SGX Nifty के स्तरों से, जो कि आपकी स्क्रीन पर इस वक्त 72 अंक नीचे कारोबार कर रहा है, करीब 8125 की ट्रेजेक्टरी है। देखिए स्टॉप लॉसेस ऑलमोस्ट हमारे पहले ही ट्रिगर हो चुके हैं 8190, 8180 के रेंज में। तो आज हम देखिए क्या कर सकते हैं, व्यवस्था को समझते हुए, सारे के सारे समीकरणों को समझते हुए 8100 जो कि बहुत महत्वपूर्ण है, अगर उसके आसपास कहीं लगा Nifty तो एक बार के लिए पुल बैक ट्रेड खेल सकते हैं। Nifty बैंक से ही अगर आप देखें बाजार को आज सहारा मिलेगा। देखिए बातें करने को बहुत कुछ है, लेकिन I think levels बहुत क्रिटिकल रहेंगे आज के सेशन में। छोटे एसएल के साथ एक पुल बैक की गुंजाइश तलाशूंगा। याद रखिए एक सिर्फ बात कहने को यह है कि 8100 का पुट का OI सबसे ज्यादा 66 लाख का खड़ा है। ये मेरे को एक कॉन्फिडेंस देता है कि ठीक है साहब, कोई बात नहीं, FIs की सप्लाई अभी नहीं है, DIs की सप्लाई में बाजार गिर रहा है, लेकिन वो कुछ अहम लेवल को रिस्पेक्ट देंगे। और इसीलिए अगर कमजोर खुलता है Nifty तो एक छोटा सा पुल बैक ट्रेड अटेम्प्ट करूंगा एक छोटे से स्टॉप लॉस के साथ 8080। लेकिन स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन आज ज्यादा रहेगा बजाय के इंडेक्स के। दीपाली।
जी, तो ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी कोई भी अपनाए, आज आप इंडेक्स पर कॉशियस रहे हैं, लेकिन इंटरनेशनल क्यूज का हाल सबसे पहले समझ लेते हैं, क्योंकि आज जो असर होगा भारतीय बाजार पर विदेशी संकेतों का ही होगा। SGX Nifty 72 अंक नीचे है, लेकिन यूएस मार्केट्स में क्या हाल रहा है, क्या एक्शन दिखा है फेड की बैठक से पहले और एशियन मार्केट्स किस मूड में है, ये जान लेते हैं रजत से। गुड मॉर्निंग रजत, बताइए क्या क्यूज है आज के लिए?
बिल्कुल क्यूज बिल्कुल अच्छे नहीं है। इंटरनेशनल मार्केट्स में अमेरिकन मार्केट की क्लोजिंग, यूरोपियन मार्केट की क्लोजिंग बेहद निराशाजनक थी और डिफेंसिव बाइंग हो रही है। साफ तौर पर पता लग रहा है बॉन्ड मार्केट पे जिस तरीके की पोजीशंस बनी है पिछले एक हफ्ते में, strong buying, bond yields record स्तर पे पहुंची। मिसाल के तौर पे 10 साल की जो बॉन्ड यील्ड 1.67% पहुंची अमेरिकन मार्केट पे, तो कहीं ना कहीं डिफेंसिव प्ले हो रहा है मार्केट्स पे। और अगर आप एशियन मार्केट्स की आज ओपनिंग देखेंगे, निके, हैंगसेंग 2.5-2.5% से ज्यादा टूट चुके हैं, तो ट्रिगर्स बिल्कुल अच्छे नहीं आज के सत्र में। अब जो मेजर इवेंट्स है इस हफ्ते, 14-15 जून को FOMC की बैठक, ब्याज दरों पे इंपॉर्टेंट फैसला होना है, Bank of Japan monetary policy decision इस हफ्ते आना है। 23 जून सबसे बड़ी तारीख इस हफ्ते नहीं, अगले हफ्ते 23 जून इंपॉर्टेंट तारीख जिसमें ब्रेक्सिट पे फैसला होगा। और कोई भी खबर, क्योंकि ये सबसे बड़ा खतरा है इस बाजार के ऊपर यही है, अगर कोई भी खबर ब्रिटेन से निकल के आती है तो सिग्निफिकेंट इंपैक्ट डाल सकती है। और ऊपर से अगर आप इक्विटी मार्केट पे परेशान है तो commodity market देखिए आप, क्रूड 3% से ज्यादा टूटा और आज के सत्र में भी 1% से ज्यादा का डेंट ऑलरेडी झेल चुका है। डिफेंसिव बाइंग हो रही है बॉन्ड्स में और सोने चांदी में।
जी
ये कुछ सेफ हेवन्स जो इस समय ट्रेडर्स अपना रहे हैं।
जी, शुक्रिया रजत आपका। डेफिनेटली जो दो बड़े इवेंट है, तो फेड की बैठक और ब्रेक्जिट पर वोटिंग, ये क्रूशियल इवेंट्स है सभी ग्लोबल इक्विटीज के लिए और उसी का हैंगओवर हमने देखा यूएस मार्केट्स पर, अभी सभी एशियाई बाजारों पर भी वो रुझान देखा जा रहा है। डिफेंसिव के तौर पर बॉन्ड्स और gold में बाइंग दिखी है। लेकिन गौरांग शाह हमारे साथ मौजूद हैं, एक मार्केट पर उनका कमेंट ले लेते हैं। गौरांग, गुड मॉर्निंग। आज की शुरुआत से पहले जो इंटरनेशनल क्यूज है वो बेहद नेगेटिव सेंटीमेंट क्रिएट कर रहे हैं। SGX Nifty हो, यूएस मार्केट की क्लोजिंग हो या फिर एशियन बाजारों का हाल हो, फेड की बैठक से ठीक पहले ये नर्वसनेस शायद इंडियन मार्केट्स में भी दिखे, लेकिन क्या असर आप एग्जैक्टली देखते हैं और क्या रणनीति होनी चाहिए?
शुक्रिया दीपाली, सुप्रभात आपको भी। 2120 2150 मेरे ख्याल से ये स्तर होंगे खुलने पर, जो अंदेशे हमें मिल रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय बाजार से और XGX जो अंदेशे दे रहे हैं, उस स्तर पर खुलने के बाद एक मोटे तौर पर अगर आप देखने जाए तो शुक्रवार को हमने ऑलरेडी एक कमजोरी देख ली थी और ये जो विश्व भर के बाजार की कमजोरी हम देख रहे हैं उसका शायद खुलने पर आपको एक नकारात्मक पहलू दिखाई देगा। और जो भी कारण आपने स्थानीय और अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में से आपने और आपके सहयोगी और वीरेंद्र ने सामने रखे हैं, इवेंट रिस्क को देखते हुए हमें ये लग रहा है कि लंबी अवधि के नज़रिए से आप खरीदारी कर सकते हैं। छोटी मध्यम अवधि के नज़रिए से मेरे ख्याल से अगर आप कोई भी ट्रेड लेते हैं या सौदा करते हैं तो आपको अपना स्टॉप लॉस बिल्कुल पहले ध्यान में रखना चाहिए।
जी, जय ठक्कर भी मौजूद है हमारे साथ, उनका एक कमेंट ले लेते हैं on index. Jay, good morning. Previous session में थोड़ी सी नर्वसनेस तो हमने देखी इंडियन मार्केट्स में, 8200 के नीचे Nifty की क्लोजिंग हुई 8170 के लेवल पर। SGX Nifty या फिर एशियन मार्केट सेंटिमेंट्स नेगेटिव है इन सभी ट्रिगर्स आज के लिए। क्या अप्रोच आपकी रहेगी आज इंडेक्स पर?
Good morning Deepali. Well Deepali, मैं ये कहना चाहूँगा कि हमारे लक्ष्य जो थे ऑन the upside 8340 के अंदर शॉर्ट टर्म वो अचीव हो चुके हैं और वहीं से इनफैक्ट रिवर्सल एक देखने मिला है। तो जब तक 83, 8340 के लेवल्स ब्रेक नहीं होते, जो वीरेंद्र भी लास्ट वीक कह रहे थे और हम डिस्कस कर रहे थे, as far as I remember, वो लेवल्स क्रॉस नहीं हुए और वहीं से एक रिवर्सल देखने मिला है। That clearly indicates कि ऑन the upside 8340, 8300 का एक बहुत ही क्रूशियल रेजिस्टेंस है और हमें 8200 के आसपास अब जो Nifty क्लोज होते हुए नजर आया, तो I think going forward हमें 38% एंटायर राइज का देखने मिलेगा।
जी।
जो फर्स्ट टारगेट आता है 8080 और उसके नीचे 8000। तो ये लेवल्स टेस्ट होते हुए नजर आएंगे दीपाली इस वीक में, मुझे ऐसा लग रहा है। और अभी नियर टर्म रेजिस्टेंस बन चुका है 8220। सो I think ये वीक तो नेगेटिव ट्रेंड के साथ ही Nifty ट्रेड करेगा जब तक 8300 ऑन the upside breakout नहीं देता।
जी, तो जय मानते हैं कि ट्रेंड इस हफ्ते थोड़ा सा नेगेटिव रह सकता है इंडेक्स पर, इसलिए कोई भी स्ट्रैटेजी आप बनाएं कॉशियसली बनाएं। लेकिन वीरेंद्र, डेरिवेटिव डेटा को देखते हुए क्या सेंस मिल रहा है? फ्राइडे के सेशन में हमने काफी एक उतार चढ़ाव इंडियन मार्केट्स में देखा, 8200 8250 के स्तर को पार किया और आखिर में 8200 के नीचे हम क्लोज हुए। डेरिवेटिव्स क्या इंडिकेट कर रहे हैं?
देखिए दीपाली, अगर आप इस वक्त बाजार को देखें, बाजार के ऊपर सडनली इतनी न्यूज़ फ्लो आ गया है ना कि बाजार थोड़ा सा अपने आप को हैवी फील कर रहा है। I mean कोई इशू नहीं है। अगर आप सिर्फ इंडियन मार्केट्स को देखें दीपाली, कोई इशू नहीं है। हमारे पास क्या है, जीएसटी, हमारे पास अच्छा मानसून, हमारे I think हमारे ट्रबल इस वक्त कोई है नहीं, लेकिन ओवरसीज मार्केट, फेड की बैठक, I think ये कुछ इश्यूज हैं जो कि थोड़ा सा सेंटीमेंट को ख़राब कर सकते हैं या फिर प्रेशर डाल सकते हैं।
बिल्कुल।
देखिए, अब मैं जैसे कि लास्ट वीक भी डिस्कस कर रहा था दीपाली कि एफआईएस के अप्रोच बिल्कुल भी नेगेटिव नहीं है, बस ये डीआईएस और इनफैक्ट क्लाइंट्स के अकाउंट के जो माल है ना, वो बाजार में सप्लाई के तौर पे आ रहा है। एफआईएस ने अगर आप देखें 201 करोड़ रुपए की अभी भी यानी शुक्रवार को भी खरीदारी करी, लेकिन डीआईएस ने 165 करोड़ की बिकवाली करी। और अगर आप वायदा कारोबार में देखें तो एफआईएस की तरफ से 496 करोड़ की बिकवाली है। आइए सेगमेंट वाइज देखते हैं कि एफआईएस ने क्या किया। देखिए, एफआईएस ने इंडेक्स फ्यूचर्स लगभग 323 करोड़ रुपए का लॉन्ग किया, खरीदारी करी। स्टॉक फ्यूचर्स में इंडेक्स ऑप्शंस में लगभग 254 करोड़ की बिकवाली करी और स्टॉक फ्यूचर्स हाँ उन्होंने थोड़ा सा अनवाइंड किया, करीब 505 करोड़ की बिकवाली है। फिर आप देखिए जरा एक बार सीधे आइएगा आप आउटस्टैंड ये ओपन इंटरेस्ट पे कि जून के सीरीज के ओपन इंटरेस्ट में क्या हुआ। देखिए, फीलिंग ये आ रही थी कि लास्ट वीक जिस प्रकार से इसने मल्टीपल अटेम्प्ट लिए, ये देखिए ये कुल ओपन इंटरेस्ट है 8000 की पुट में लगभग 70 लाख का और 8100 की पुट में 66 लाख का। अब आप देख लीजिए, आप इसकी पे दो चीज रखी है मैंने, 8300 की कॉल का 55 और 8400 की कॉल का 47, यानी मैंडेट क्या बन गया है। अब इसके बाद जरा एक बार चेंज भी दिखाइए, फिर थोड़ा समझा देता हूँ कि ओपन इंटरेस्ट इससे ऊपर जो एक शीट होती है कि एग्जैक्टली चेंज क्या हुआ। ये आपकी स्क्रीन पर आप देखिए, 8200 की कॉल 5 लाख, 8300 की कॉल 3.25 लाख, 8400 की कॉल में 2 लाख अनवाइंड हुआ। क्या, फिर से शीट पर आइए, 8400 का कॉल का लॉन्ग होल्डर बाहर निकल के आ रहा था, उसे दिक्कत महसूस हो रही थी कि यार बाजार टूट रहा है, नीचे खिसक रहा है, 8200 के नीचे डिसाइसिवली जा रहे हैं। 8300 की कॉल पर राइटिंग और 8200 की कॉल में भी राइटिंग के कुछ इंस्टेंसेस थे। फिर आप आइए पुट पे, पुट अगर आप देखिए ये आपकी स्क्रीन पर है, 8200 की पुट में एट the money put में 50,000, 8100 का पुट राइटर बाहर निकला लेकिन उतने क्वांटम में नहीं। और अगर आप 8000 की पुट को देखें हेजिंग के लिहाज से, वहां पे 3,41,000 शेयर जुड़े। अब आ जाइए एक बार फिर से वही आउटस्टैंडिंग ओआई की पुट पे के ओपन इंटरेस्ट की शीट पे। देखिए मेरे लॉन्ग मैंने काट लिए हैं 8180 8190 के जोन में, और नहीं कटे तो आपके स्टॉप लॉसेस भी वहां पर ट्रिगर हो गए होंगे फ्रेंकली स्पीकिंग। देखिए बस इस चीज़ को देखते हुए कि 8100 के पुट में अभी भी 66 लाख का ओआई खड़ा है, 70, 76, 75 पॉइंट Nifty नीचे खुलेगा तो मैं एक बार के लिए इस आंकड़े को रिस्पेक्ट देते हुए 8100 की पुट के आउटस्टैंडिंग ओआई को दीपाली एक 8080 के रेंज में एक छोटा सा पुल बैक ट्रेड अटेम्प्ट करूंगा। याद रखिए उस ट्रेड को मैं आज ही निपटा लूंगा, आज ही अगर आप देखें इसको रफ करके जाऊंगा, या तो स्टॉप लॉस ट्रिगर होगा या फिर मैं 8180 की रेंज में प्रॉफिट बुक करके बाहर निकलूंगा। यही होगा आज का एक Nifty पर ट्रेड, क्योंकि वहां पे आप देखिए कि 8300 8200 पे कॉल राइटिंग भी हो रही है। तो मैं इन सर्कमस्टेंसेज में, क्योंकि आज एक बड़ा हफ्ता है, बड़ा क्रिटिकल हफ्ता है, बड़े सारे इवेंट है, तो मैं ज़्यादा ऊपर का अटेम्प्ट नहीं करूंगा। एक और चीज़ दीपाली, मैं डाउनसाइड क्यों बाजार में सीवियर नहीं देख रहा हूं और क्यों आज पुल बैक खेल रहा हूं। Let's take Nifty bank. Nifty bank को देखिए, Nifty बैंक और Nifty का जो तालमेल है ना वो इस वक्त बिल्कुल नहीं है।
कोई कोरिलेशन नहीं है। आप देखिए दोनों का जो कोरिलेशन, एस्टेब्लिश कोरिलेशन था वो डिस्ट्रॉय हो चुका है। Nifty बैंक जरा एक बार चार्ट पे दिखाइए, 17,828 लास्ट वीक भी जो हम एसएल लेके चल रहे थे 17,750 का, वो अब तक ट्रिगर नहीं हुआ, अब तक ट्रिगर नहीं हुआ, मोस्ट प्रॉब्ली आज हो जाएगा।
जी।
लेकिन दीपाली अभी भी अगर आप देखें 17,500 के पुट का आउटस्टैंडिंग हुआ है 30 जून का जो है वो करीब 3 लाख का है। तो ये मेरे को एग्जैक्टली शायद शॉर्ट जाने पर अभी तक डिसाइसिव सिग्नल नहीं दे रहा है। मैं Nifty पे शॉर्ट नहीं जा रहा हूँ, याद रखिएगा। तो Nifty बैंक पे अगर आप लॉन्ग हैं तो अपने स्टॉप लॉसेस 17,750 के जो थे आपके, आज थोड़ा सा ट्रिम कर लीजिए, उसको नीचे ले आइए 17,500 17,600 की जोन में, और लॉन्ग्स Hold कर लीजिए एक बार के लिए। 17,500 का टूटता है तब बात करेंगे फॉर the timing. लेकिन ये इंडेक्स जो आपकी स्क्रीन पर है ना, ये अभी Sell का सिग्नल बिल्कुल नहीं दे रहा दीपाली।
तो Nifty बैंक यहाँ पर जिस तरह के statistics मिल रहे हैं प्रीवियस सेशन को देखते हुए, वो इंडिकेट ये कर रहे हैं कि बहुत ज्यादा प्रेशर शायद ना दिखे और 17,500 17,550 का एक अहम लेवल रहेगा Nifty बैंक पर। जय, आप कुछ कमेंट करना चाहेंगे इस इंडेक्स पर?
बिल्कुल दीपाली जी, ओवरऑल बैंक Nifty में हमें जो वीरेंद्र ने बताया कि बैंक Nifty और Nifty में कोरिलेशन नहीं हो रहा था, लास्ट 2-3 दिनों से ऐसा हो रहा था, लास्ट 2-3 ट्रेडिंग सेशन से इनफैक्ट, जहाँ पे Nifty बैंक ने आउट परफॉर्म किया Nifty को और एक नेगेटिव डाइवर्जेंस देखने मिला Nifty में। बट ये भी देखना चाहिए कि Nifty बैंक में एक grave stone candlestick pattern form हुई है लास्ट ट्रेडिंग सेशन में, एग्जैक्टली 61% रिट्रेसमेंट लेवल से घुमा है bank Nifty on the upside. पूरी फॉल का मैं बता रहा हूँ दीपाली, जो 2015 में देखने मिला उसके 61% से बैंक Nifty घुमा है। सो I think जो हिसाब से ये एक रिवर्सल देखने मिला है और Nifty में भी एक 8200 के नीचे एक ब्रेकडाउन देखने मिला है, तो गोइंग फॉरवर्ड मुझे ऐसा लग रहा है कि मिनिमम 17,650 ये इनिशियल टारगेट रहेंगे बैंक Nifty में ऑन the lower side. और अगर वो ब्रेक होते तो जो शॉर्ट टर्म मूविंग एवरेज है, 20 डे मूविंग एवरेज जो बोलिंगर बैंड्स की मीन भी है, 17,250 260 के आसपास हमें बैंक Nifty भी रिटेस्ट होते हुए नजर आएगा, ऐसा मेरा मानना है।